हेलो लाइटिंग कम्युनिटी, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज के वीडियो में आपको कुछ हमारा सेटअप बताने वाला हूं जो कि हमने रेडी किया है अभी अभी किसी कस्टमर के लिए, जो कि हम वेबसाइट पर भी इसको रेडी करके देने वाले हैं। और आपको आज ये बता दूं कि दोस्तों हमारी जो वेबसाइट है वो चेंज हो चुकी है। जो हमारी शॉप वाली वेबसाइट थी उसका नाम हमने चेंज कर दिया है। तो अगर आपने को पता नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर आपको लिंक मिल जाएगा, वो उसको ज़रूर देखिएगा आप, क्योंकि हमारी जो पुरानी वाली वेबसाइट थी वो बहुत ज़्यादा स्लो हो रही थी, इस वजह से हमने वेबसाइट को चेंज कर दिया है। लेकिन बातों का चूतिया ना बनाते हुए सबसे पहले तो चैनल को करो सब्सक्राइब, और आपको मैं सेटअप दिखाता हूँ कि हमने किस तरीके से बनाया। और आपको भी अगर बना बनवाया सेटअप लेना है तो वो भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूंगा कि आपको कैसे ख़रीदना है, वो भी आपको वीडियो में बताता रहूँगा मैं आपको। तो चलिए सेटअप देखते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमारा सेटअप स्टार्ट होता है हमारे कंट्रोलर से। दोस्तों ये जो कंट्रोलर है इसकी वायरिंग मैंने आपको बताई हुई है कि कैसे कर रखी है। अब ये एडाप्टर मैंने क्यों लगा रखा है ये आपको बताता हूँ। शायद मैंने सोचा था कि इसको पावर कम पड़ जाएगी, तो इसलिए मैंने एक एडाप्टर यहाँ पर लगाया हुआ था। इसको मैं अगर प्लग करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, अगर मैं इसको प्लग कर देता हूँ तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस कंट्रोलर को थोड़ी सी पावर एक्स्ट्रा मिल जाती है। तो सेटअप कुछ ऐसा है दोस्तों कि ये मैंने किया हुआ है एस वायरिंग में। अब ये कितना लंबा है वो तो मैं आपको बताता हूँ, ये कहाँ तक जा रहा है, बहुत ही थोड़ा ज़्यादा लंबा सेटअप है। तो इसको बनाने के लिए शुक्रिया करेंगे हम सुखविंदर साहब का, जिन्होंने हमें ये ऑर्डर दिया है बनवाने का। तो दोस्तों इसमें मैंने कनेक्शन किस हिसाब से कर रखे, सबसे पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ। इसको मैंने वायर को 2.5 mm वायर को यहाँ पर सिला हुआ है। अब ये कितना सेटअप है सबसे पहले आपको दिखाता हूँ मैं। इतना लंबा सेटअप है जिसमें दोस्तों इसमें दो पावर सप्लाई यूज़ की गई है, जो कि यहाँ पर आपको एक भी पावर सप्लाई दिख नहीं रही होंगी, वो मैं आपको बताता हूँ। ये मेन वायर है दोस्तों इसके, जिससे इनपुट और आउटपुट कुछ भी ले सकते हैं, मैंने एक्स्ट्रा रखे हुए हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा डाटा स्टार्ट होता है इस वाले कंट्रोलर से। यहाँ पर आप देख सकते हैं डाटा यहाँ से स्टार्ट हुआ और ये इनपुट यहाँ से गया। अब ये झालर दोस्तों वहाँ तक जा कर के वापस रिटर्न आई, तो यहाँ पर आकर के दोस्तों ये झालर यहाँ पर ख़त्म हो गई। अब इस झालर में दोस्तों मैंने क्या किया हुआ है आपको दिखाते हैं। यहाँ से दोस्तों ये जो आपको केबल टाई वगैरह सब कुछ दिख रहा है, मैंने सिला इसलिए हुआ है, चाहे वो कस्टमर के लिए जा रहा है, लेकिन दोस्तों काम अपना अगर एक्सपर्ट होगा तो जो कस्टमर है वो भी दोबारा ज़रूर ऑर्डर देगा। इसलिए मैंने इसका काम बहुत ही ध्यान रखकर किया हुआ है। और आप भी अगर बनवा के ख़रीदना चाहते हैं दोस्तों तो हम बना करके भी देते हैं पूरा सेटअप, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसकी बात करते हैं दोस्तों, इसका जो डाटा वायर है वो यहाँ पर मैंने इसको इस तरीके से बनाया हुआ है कि यहाँ से आप इसको खोल भी सकते हैं। मैं आपको भी खोल के दिखाता हूँ। ये जो सेटअप है यहाँ से दोस्तों ये झालर अलग हो जाएगी पूरी की पूरी, और यहाँ से ये भी इधर से भी अलग हो जाएगी। तो ये पूरी आप इसको समेट भी सकते हो और आपका जो ये पट्टा है ये पट्टा पट्टा बिल्कुल अलग हो जाएगा। तो अभी मैं इसको वापस इसमें जोड़ देता हूँ क्योंकि पूरा सेटअप जहाँ का जहीं रुक गया है, पूरा सेटअप बंद हो गया है। तो ये मैंने इसको जोड़ दिया वापस। अब दोस्तों हमारा सेटअप जो है वो वापस से चालू हो गया है। अब इसका कनेक्शन दोस्तों कुछ इस तरह से कि यहाँ से जो हमारी डाटा वायर आया है, इनपुट हुआ है, वो यहाँ से इसमें चला गया और यहाँ से वापस आउटपुट हुआ है, ठीक है। वहाँ जाने के बाद दोस्तों वापस से इधर से वापस इधर आया है हमारा सर्किट जो है यहाँ तक आया। यहाँ से मैंने इस कनेक्टर को इस हिसाब से जोड़ रखा है, इसका प्लस और माइनस दोनों दोस्तों इसमें इनों में जुड़ा हुआ है। यहाँ टेप देख सकते हैं आप, यहाँ पर मैंने इसमें पूरा कट नहीं करना है। अगर आपके पास स्ट्रिपर नहीं हो तो दोस्तों आप ये मार्केट से हेवल्स का स्ट्रिपर ले सकते हैं। ये वायर को काटता नहीं है, सिर्फ ऊपर का कवर जो है वो रिमूव होता है इससे। तो इसको मैं रखता हूँ साइड में, आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके का हमारे ये सेटअप लगता है दूर से, अगर आप इसको देख सकते हैं, कुछ थोड़ा सा बड़ा सेटअप ये लग रहा है। और अब बात करते हैं पावर सप्लाई की। तो दोस्तों ये जो पीला और ब्लैक वायर आपको दिख रहा है ये SMPS का वायर, ये AC wire का है। अब इसमें दोस्तों मैंने SMPS को बीच में क्यों लगाया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं SMPS हमारा थोड़ा सा बीच में लगा हुआ है, इसलिए मैंने इसको यहाँ पर लगाया हुआ है, ठीक है। तो ये जो आप देख सकते हैं यहाँ से AC input हो रहा है और ये यहाँ पर मैंने बीच में अभी टेपिंग नहीं की है इसमें, क्योंकि इसको मैं खोलूँगा वापस से। तो यहाँ पर आप ये देख सकते हैं। और यहाँ पर थोड़ी सी आगे चलने के बाद दोस्तों एक और 60 एम्पियर का SMPS मैंने यहाँ पर इसमें कनेक्ट किया हुआ है, जो कि इन सभी बल्ब को चलाएगा। अब आप ये पूछेंगे कि भाई दो दो SMPS को, तो दोस्तों वो दो SMPS इसलिए क्योंकि ये 1500 बल्ब हैं टोटल, क्योंकि इसकी साइज 25 × 60 रखी हुई है, तो इसमें 1500 बल्ब यूज़ हुए हैं टोटल मिलाकर, इसलिए दोस्तों इसको मैंने दो पार्टीशन में डिवाइड किया हुआ है। तो अब आपको मैं दिखाता हूँ कि ये सेटअप किस तरीके से चलता है। तो मैं करता हूँ लाइट्स ऑफ और आपको दिखाते हैं कि सेटअप की मैं किस तरीके की डिज़ाइन मैंने डाली हुई है। तो चलिए लाइट्स ऑफ करते हैं।
But don't blame me when your heart is in debt. But don't blame me when your heart is in debt. Heart is in debt. Heart is in, heart is in debt.